हेलो दोस्तों, आप अपने Android फ़ोन में chrome browser का लेआउट कैसे change कर सकते हो वो आज हम देखेंगे। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले आपको chrome browser ओपन कर देना है। chrome browser ओपन करके आप देख सकते हो कि आप इस तरह से पहले आपके chrome browser में लेआउट मिलता है। इस तरह से बॉक्स में डिवाइड हो जाता है आपके हर कोई एक सर्च के बारे में। अगर आप इसे change करना चाहते हो, कोई कूल लेआउट यहाँ पे लाना चाहते हो तो कैसे लाओगे? तो सबसे पहले आप सर्च बार में चले जाइए और यहाँ पे जाके आपको टाइप करना है chrome लिखना है यहाँ पे chrome, फिर उसके साथ आपको कॉलन लिखना है और डबल स्लैश लिख के यहाँ पे आपको टाइप करना है फ्लैक्स। अगर आप फ्लैक्स लिखने के बाद एंटर कर दोगे तो आपके सामने इस तरह से एक्सपेरिमेंट्स लिखा हुआ एक पेज आएगा, जहाँ पे आपको टैब यहाँ पे सर्च कर लेना है। तो इजीली आप टैब यहाँ पे सर्च करोगे, उसके बाद आपको टैब ग्रिड लेआउट मिल जाएगा। टैब ग्रिड लेआउट में आपको यहाँ पे इनेबल लिखा हुआ होगा, वहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको डिसेबल पे क्लिक कर देना है। डिसेबल पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे की साइड सबसे वहाँ पे रीलॉन्च का एक बटन दिखेगा, तो रीलॉन्च के बटन के पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ये सारा जो chrome browser ओपन हुआ होगा उसे क्लोज़ कर देना है। क्लोज़ ऑल भी कर सकते हो आप। उसके बाद आपको अगेन chrome browser में जाना है और उसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे होम मेनू पे आ जाना है अगेन, और अब आप यहाँ पे अपना लेआउट चेक कर दीजिए। तो ये लेआउट देखिए आपका अभी इस तरह से लेआउट आपको मिल जाएगा। अगर आप कोई वेबसाइट यहाँ से ओपन करना चाहते हो जो आपने ऑलरेडी सर्च किया हुआ है तो ईजीली आपको इस तरह से मिलेगी और आप, आपको ये लेआउट भी थोड़ा कूल जैसा लगेगा। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों, और आप ये ट्रिक अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और हमारे वीडियोस को शेयर कीजिए। Thank you for watching my video.